Concept of Availability. In this module, we will discuss about the valid name and available name. First of all, what is a valid name? Valid name हम ऐसे नाम को कहते हैं जिसको यूज़ किया जा सकता हो या जिसको यूज़ किया जाता है जो कि एक्सेप्टेबल नेम हो। अब जब हम किसी स्पीशीज़ को एक नाम देने जा रहे होते हैं तो हमें चंद चीज़ों का ख्याल रखना होता है। पहली बात ये कि वो नाम अवेलेबल हो और दूसरी बात ये कि वो नाम वैलिड भी हो। अगर हम International Code of Zoological Nomenclature की बात करें तो इसमें आर्टिकल 8 से जो 20 है ये हमें बताता है कि जब हमने किसी स्पीशीज़ का एक नाम रखना है तो हमें किन रूल्स को फॉलो करना है। एक जो अवेलेबल नेम होता है ज़रूरी नहीं है कि वो वैलिड भी हो। एक अवेलेबल नेम वैलिड भी हो सकता है, ये अनवैलिड भी हो सकता है। इसी तरीके से एक जो अनअवेलेबल नेम है वो वैलिड नहीं हो सकता, क्योंकि एक नाम अगर अवेलेबल ही नहीं है तो उसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ जो अवेलेबिलिटी का क्राइटेरिया है ये वेरी करता है अकॉर्डिंग टू the nomenclature. इसके लिए जो हम एक टर्म यूज़ करते हैं लिजिटिमेट। लिजिटिमेट से क्या मुराद है कि जब हम किसी भी स्पीशीज़ के लिए कोई नाम रखने जाते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि कुछ शराइत जो कि International Code for Zoological Nomenclature ने डिवाइस की है उनको पूरा किया जाए। अगर वो नाम उन तमाम शराइत के ऊपर पूरा उतरता है फिर तो वो नाम वैलिड नेम कहलाएगा, वो एक्सेप्टेबल नेम कहलाएगा, अदरवाइज वो एक्सेप्टेबल नेम नहीं है। अब ये जानना ज़रूरी है कि एक वैलिड नेम और एक अवेलेबल नेम, इनके अंदर क्या डिफरेंस है। सबसे पहले हम देखते हैं कि अवेलेबल नेम से क्या मुराद है। अवेलेबल नेम से मुराद है कि ऐसा नाम जो कि प्रॉपरली पब्लिश्ड हो। अब प्रॉपर पब्लिश से क्या मुराद है?
कि एक नाम पब्लिश करते वक्त ये ज़रूरी होता है कि जिस स्पेसिमेन का हम नाम रखने जा रहे हैं उसकी डिस्क्रिप्शन हो, उसके जो करेक्टर्स हैं उसकी डिटेल भी दी जाए। इसी तरीके से एक वैलिड नाम से क्या मुराद है? वैलिड नाम से मुराद है कि ये नाम पहले से प्री ऑक्यूपाइड ना हो, यानी ये नाम किसी और टैक्सा के लिए यूज ना किया गया हो। अब अगर हम international code for zoological nomenclature की बात करें तो इसके जो आर्टिकल 11 थ्रू 19 है, यानी 11 से 19 तक जो आर्टिकल्स हैं, इनके अंदर तमाम प्री रिक्विजिट्स मौजूद हैं एक अवेलेबल नाम के लिए। और ख़ास तौर पर इसका जो आर्टिकल नंबर 13A है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगर हम आर्टिकल 13 की बात करें तो आर्टिकल 13 के अंदर ये बात मेंशन की गई है कि 1930 के बाद जब भी हमने कोई नाम पब्लिश करना है तो उस नाम के साथ जिस एनिमल का वो नाम हो उसकी डिस्क्रिप्शन देनी है, उसके करेक्टर्स की डिटेल देनी है और उसके साथ साथ उस स्पीशीज के जो मेंबर्स हैं उसके साथ उसका कंपैरिजन किया जाए, ना सिर्फ उसके साथ जो है कंपैरिजन किया जाए ताकि ये पता चले कि उस स्पीशीज के जो डिफरेंट मेंबर्स हैं उसके अंदर किसी करेक्टर के अंदर कितनी करेक्टर स्टेट्स हैं या उसके अंदर कितनी वेरिएबिलिटी है। इसके साथ साथ ये भी देखा जाए कि जो क्लोजली रिलेटेड टैक्सा हैं उसके साथ उसके जो करेक्टर हैं उसके अंदर कितनी सिमिलैरिटी या कितनी डिफरेंसेस मौजूद हैं। ये आर्टिकल 13 इन तमाम चीज़ों से रिलेटेड है। अब जब भी हमने एक नाम रखना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि आर्टिकल 13 को फॉलो किया जाए, यानी नाम रखते वक्त उस स्पेसिमेन की डिस्क्रिप्शन दी जाए। अब इसके अंदर दो चीज़ें हैं, एक तो ये कि जिस स्पेसिमेन को हमने नाम देना है उसके करेक्टर्स लिखने हैं और दूसरा जो है उसका कंपैरिजन देना है। अब जो डिस्क्रिप्शन देना ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यानी अगर हमने एक स्पेसिमेन का नाम दिया लेकिन उस स्पेसिमेन की डिस्क्रिप्शन हमने नहीं दी तो ऐसा नाम बाद में इनवैलिड नेम कहलाएगा, क्योंकि ऐसा नाम जिसकी डिस्क्रिप्शन ना दी जाए उसकी कोई वर्थ नहीं है, उसको टेक्निकली रिजेक्ट कर दिया जाता है।
इसके साथ दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो स्पेसिमेन है इसके करेक्टर्स के साथ इसका कंपैरिजन किया जाए जो क्लोजली रिलेटेड ग्रुप्स हैं, ताकि हमारे पास जो कंपैरिजन है उसकी डिटेल में हमें ये पता चल सके कि जो करेक्टर्स हैं वो जो क्लोजली रिलेटेड ग्रुप्स हैं उनके अंदर क्या डिफरेंसेस हैं, क्या उनके अंदर सिमिलैरिटीज हैं। तो इस मॉड्यूल के अंदर हमने देखा कि नाम रखते वक्त हमें आर्टिकल 13A को स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, हमें स्पेसिमेन की डिस्क्रिप्शन की डिटेल देनी है। अगर हम स्पेसिमेन की डिस्क्रिप्शन की डिटेल्स नहीं देंगे तो ऐसे नाम बाद में इनवैलिड नाम कहलाएंगे।